हेलो नमस्ते किसान साथियों, कैसे हो आप लोग? आशा करता हूँ कि आप लोग ठीक ही होंगे। तो किसान साथियों, यहाँ पर देख लीजिए drip लग चुका है खेत में पूरी तरीके से, और इधर हम लोग बांध दिए हैं आखिरी छोर को ताकि पानी बाहर ना निकले पाइप से। जगह जगह पर इस तरीके से कुछ बांध दिए हैं खूंटी गाड़ कर, आप लोग देख लीजिए। तो सुबह से यही काम कर रहे हैं हम लोग बांधने का, और थोड़ा बहुत टेढ़ा था बीच में, अच्छे से कल सीधा नहीं हो पाया था तो उसको भी सीधा किए तो काफ़ी मेहनत लगा और काफ़ी टाइम भी लगा। हम लोग तीन जन मिलके काम किए हैं, भैया और वो सागर है हम लोगों के गांव का। शाम को हम लोग खाद डालेंगे, पहले तो पानी चलाएंगे drip में, जहाँ जहाँ पर छेद है, जैसे कि यहाँ पर छेद है तो यहाँ पर पानी गिरेगा, तो जहाँ पर पानी गिर रहा है वहीं पर हम लोग खाद डालेंगे ताकि बाद में जगह इधर उधर ना हो, नहीं तो खाद कहीं और पे है और पानी कहीं और गिर रहा है, चाहे पौधा कहीं और पे है पानी कहीं और गिर रहा है, ऐसा समस्या देखने को ना मिले। इसीलिए हम लोग पहले पानी चलाकर चेक कर लेते हैं कि पानी गिर कहाँ पर रहा है, वहीं पर खाद डालेंगे, वहीं पर पौधों की रोपाई होगी। तो शाम को रोपाई करते हैं, आप लोगों को दिखाता हूँ। अभी लगभग ग्यारह बज चुका है, कुछ भी खाया पिया नहीं हूँ तो चलता हूँ घर। शाम को आके हम लोग रोपाई देखते हैं। ठीक है किसान साथियों, बने रहिएगा video पर, तुरंत मिलते हैं। हाँ तो देखिए अभी मैं रास्ते में हूँ, घर पहुँच रहा हूँ। पहली बात तो हम लोगों को खाद मिक्सिंग करवाना है। हम लोग लेंगे आधा बोरा यूरिया, एक बोरा डीएपी और दो बोरा एसएसपी सिंगल सुपर फास्फेट लेंगे। इतना हम लोग डालते हैं बेसल डोज स्टार्टिंग में। जगह के अनुसार बेसल डोज अलग-अलग होता है, मिट्टी के अनुसार भी अलग-अलग होता है। तो आप लोग इच्छा अनुसार अपने आसपास के किसानों से पूछिएगा कि कितना बेसल डोज ठीक रहेगा हम लोगों के एरिया में, क्योंकि हर जगह एक समान नहीं होता है, हर जगह अलग-अलग लगता है। तो अनुपात यही है कि एक यूरिया, उससे दुगुना डीएपी, उससे दुगुना एसएसपी, तो यही अनुपात में हम लोग खाद मिक्सिंग करवाते हैं। चलिए देखते हैं। तो यहाँ पर खाद मिक्सिंग का काम चल रहा है। ये रहा हम लोगों का आनंद कंपनी का सिंगल सुपर फास्फेट। इसका हम लोग दो बोरा यूज कर रहे हैं। एक बोरा यहाँ पर डाल दिए हैं और एक बोरा डीएपी भी डाल दिए हैं यहाँ पर। तो दो बोरा एसएसपी यूज करते हैं। यहाँ पर यूरिया है आधा बोरा लगभग, थोड़ा सा और ले लेंगे। ये रहा यूरिया हम लोगों का, इफ्को कंपनी का है।
इधर भी और यूरिया है, थोड़ा सा इसमें से लगेगा, ज़्यादा तो नहीं, क्योंकि उसमें आधा से थोड़ा कम है, तो आधा बोरा हम लोगों को लेना है। दोपहर के ढाई बज रहे हैं किसान साथियों, आप लोग देख सकते हैं खेतों के साइड आया हूं और पहली बार इन साल हम लोग drip को स्टार्ट करके देखे हैं। कुछ इस प्रकार से देखिए सिंचाई हो रहा है। ट्रायल के लिए हम लोग चालू करके देखे थे तो पानी तो बराबर रूप से वो नीचे तक भी चल रहा है, यहाँ भी ठीक से सिंचाई हो रहा है। अब हम लोगों को खाद डालकर बस रोपाई करना है। और यहाँ पर आप लोगों को दिखा देता हूँ, हम लोगों का जो देसी जुगाड़ था, ये फिल्टर का ढक्कन गुम गया था, तो यहाँ पर जो प्लग लगा दिए थे तो ये ढक्कन बहुत ही अच्छे तरीके से बन गया। मतलब देसी जुगाड़ हम लोगों का सक्सेसफुल रहा। आप लोग देख सकते हैं पानी बिल्कुल लीक नहीं करता है, यहाँ से एक एक दो दो बूंद तो करता है, उससे कुछ होने वाला है नहीं। अभी चार बजने वाला है और आप लोग देख सकते हैं लगभग दो तीन घंटा से काम चल रहा है। इन सब लाइनों में देखिए जहाँ जहाँ पर पानी गिर रहा है वहाँ पे हम लोग जो खाद मिक्स किए थे उसको लगाते जा रहे हैं हल्का हल्का। कुछ इस प्रकार से हम लोग खाद को लगाते जा रहे हैं। यहाँ पर सागर है, बाल्टी में खाद लिया है, मिक्स जो किया था वहाँ पे आ, थोड़ा थोड़ा लगाते जा रहे हैं कुछ इस प्रकार से। और उधर पीछे साइड मिक्सिंग चल रहा है, चलिए आप लोगों को दिखाता हूँ। इस प्रकार से मिक्सिंग होते जा रहा है। तो किसान साथियों, मिर्च का पौधा आ चुका है, उखाड़ कर हम लोग ले आए हैं। कठौत पर आप लोग देख सकते हैं मिर्च के पौधे यहाँ पर तैयार हैं और रोपाई भी चालू है। और पौधों का जो साइज है आप लोग देख सकते हैं मेरे हाथ में है, तो इतना बड़ा बड़ा पौधा है, इसका रोपाई चल रहा है। तो साइज ठीक है ना, आप लोग कमेंट करके बताइएगा। इतने छोटे छोटे में लगा रहे हैं पौधों को, तो
क्योंकि पौधों को छोटे में ही लगाएंगे तो इनको संभालने में ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा। जैसे कि माँ बाप बच्चों को छोटे से ही पढ़ने के लिए जोर देते हैं ताकि उनको अपने पैरों पर खड़ा होने में ज़्यादा वक्त न लगे। ठीक उसी प्रकार हम लोग इन पौधों को माँ रूपी नर्सरी से दूर करके खेत नामक स्कूल में पढ़ने के लिए लगा रहे हैं, यानी कि पौधों को छोटे में ही रोपाई कर रहे हैं खेतों में। मतलब मेरे पास मुंह है तो मैं कुछ भी बोलता हूँ। तो ये रहा मेरा सस्ता सा उदाहरण पौधों को जल्दी transplantation करने के ऊपर।
चलिए आप लोगों को जाकर दिखाता हूँ कि किस प्रकार से पौधों की रोपाई हो रही है।
तो आप लोग देखिए video में कुछ इस प्रकार से मिर्च के पौधों की रोपाई होते जा रही है। मिट्टी भी गीला है और अच्छे से रोपाई करते भी बन रहा है। कुछ इस प्रकार से देखिए। और लगभग तीन क्यारी में हम लोग रोपाई करते हुए आगे लेते जा रहे हैं। यहाँ पर हम लोगों का मिर्च का पौधा है, उखाड़ के लाए हैं नर्सरी से। देखिए ये जो छोटा सा पौधा है जो सीधा खड़ा है, इसको संभालने में बिल्कुल वक्त नहीं लगेगा, तुरंत इसमें से नए नए पत्तियां आने लगेंगी। ये देखिए कितना सुंदर लग रहा है देखने में। ये जो मिर्च के पौधों की रोपाई हो रही है, इनका हर एक अपडेट मैं आने वाले दिनों में इसी वाले चैनल पर दूंगा। तो video को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इस प्रकार के खेती बाड़ी वाले सभी प्रकार के video आप लोगों को इस वाले चैनल पर मिलता रहेगा। आज के video में बस इतना ही, मिलते हैं फिर नए video में नए टॉपिक के साथ बहुत जल्द। तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और video को अंत तक देखने के लिए आप लोगों का दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।